नमस्कार दोस्तों, Samachar Darshan में आपका स्वागत है। जैसे कि Samachar Darshan की टीम जमीनी हकीकत से रूबरू कराती है, आज सहारनपुर क्षेत्र में है। यहाँ पर ओले का जो कहर बरसा है, हमारे साथ किसान मौजूद हैं, हम उनसे जानकारी लेंगे कि क्या प्रभाव पड़ा फसलों पर इस पर। जी नमस्कार सर।
नमस्कार जी, सचिन त्यागी बड़गांव।
सर आपका शुभ नाम? सर जैसे ये बारिश हुई है, ओलावृष्टि हुई है, इससे फसलों पर क्या नुकसान है?
फसलें तो बिल्कुल ख़त्म के कगार पर है इससे। आप देख सकते हैं गेहूँ नीचे से कैसा बिल्कुल बिल्कुल जड़ में से गेहूँ जो है, जो मेन रूट थी इसकी, वो ख़त्म कर दी।
दिखाइए, हमारा कैमरामैन दिखाइए।
अब इसका कुछ भरोसा नहीं है गेहूँ कैसा होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा। उधर सरसों है, वो देखो सरसों सब नीचे फैल गई, इधर सरसों है, ये फैल गई। ईख के पत्ते जो है छीन भिन कर दिए इसने। और आज तक दस मिनट ओला पड़े हुए होगा, लेकिन उसके बाद भी ओले का साइज ये है। आप देख सकते हैं कि अपने जीवन में चवालीस साल की उम्र होगी, आज तक ऐसा ओला हमने तो देखा नहीं भाई। वीडियो ही देखी कि ऐसा ओला हो गया हो गया, लेकिन आज रूबरू हुए इस ओले से। और ये आप खेत में देख सकते हैं, जहाँ से भी उठाओगे इसी साइज का ओला मिलेगा आप भी आपको पड़ा हुआ।
देखिए ये आप किसान हैं, किसान की किस किस फसल पे इस चीज़ का इफेक्ट पड़ता है?
ये देखिए सारा ओला किस तरह बिछा हुआ है। इसका तो मेनली जो है सरसों पे सबसे ज़्यादा अत्यधिक प्रभाव सरसों, गेहूँ और गन्ने पे जो है, इसका गन्ने का गोला जो हरा चारा है पशुओं के लिए एक बड़ी विकट समस्या खड़ी होगी हरे चारे की भी। तो इन फसलों पे मुख्यतः जो फिलहाल की चल रही हैं, जैसे सरसों है, लगभग तैयारी के कगार पे थी या फूल आया हुआ है, तो वो सब ख़त्म होगी।
तो गेहूँ पे सबसे ज़्यादा और सरसों पे सबसे ज़्यादा है।
सरसों पे सबसे ज़्यादा
देखिए हमारे साथ जो किसान मौजूद थे उनका कहना है फसल नष्ट हो चुकी है, ज़मीन से जो नीचे से उगने की तैयारी हो रही थी वो सब नष्ट हो चुकी है। और गन्ने का भी, गन्ने पे भी बहुत प्रभाव पड़ा है। जैसे कि सर हमें आम का पेड़ आया था, आम के जो पेड़ के पत्ते वगैरह जो पत्तियाँ हमें नीचे झुक गई है, उससे क्या समझ?
जो उसकी नई कोम्पल थी, जो उसकी जो उसकी नई कोम्पल थी या जो उसमें बडिंग शुरू हो रही थी, मतलब जिसको बोर आना कहते हैं, वो प्रोसेस एक शुरू होने वाली थी, वो कहीं ना कहीं वो भी एक डिस्टर्ब हो जाएगी। उससे उत्पादन पे बोर आने पे बड़ा फर्क पड़ेगा।
हाँ, जैसे कोर आता है उसका पत्ती।
हाँ हाँ हाँ, जो उसकी एक स्ट्रक्चर चल रही थी वो उस पर दिक्कत होगी।
देखिए सभी फसलों पर इसके ओले वर्ट का नुकसान है।
मतलब ये समझिए किसान की संपूर्णता फसल पे है।
जुड़े रहे हमारे साथ Samachar Darshan में। सहयोग कुर्बान मलिक, रिपोर्ट जातिराम।